हलो फ्रेंड स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल डिकेपी क्लासिस के अंदर और हम पढ़ रहे हैं नाइन्थ क्लास की साइंस के बुक से चैप्टर नंबर फर्स्ट मैटर इन आवर सुराउंडिंग्स हमारे आसपास के पुदार तो इससे पहले की वीडियो हमने बात की थी हाँ पर मैटर के बारे में और स्टेट्स ओफ मैटर के बारे में तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यानि कि जो हमने स्टेट्स ओफ मैटर पढ़ा था तो जो स्टेट्स ओफ मैटर होती हैं या नहीं होती हैं ठीक इस बात का जा तो अब हमारे पास क्या रहा है क्या जो स्टेट्स हो सकती है एक दूसरे के दर क्या हो सकती है ठीक है तो क्या होगा क्या क्या कर सकती है अपने स्टेट को चेंज कर सकती है या नहीं कर सकती है अनसर पता लगाएंगे तो जैसे कि हम ऑपजेर करते हैं यहाँ पे यहाँ पे क्या से-सै बरफ है तो हम देखते हैं कि आइस क्या होती है जो वार निकाल लेते हैं तो वह वहाटर के अंदर चेंज होझा वाटर के अंदर जो आई है पर क्या है इसके है has a like and all these colors करते हैं और अगर आगर फिरें जो जाता किसके अंदर gas के अंदर change हो जाता है यहांसे आप देख रहे हो यहांसे आप देख रहे हो यहांसे जो आइस है water के अंदर और water vapor यहांसे जो हम देख रहे हैं यहांसे जो मारी चीज है यहांसे कर सकती है अब हम बात करेंगे जो यह चेंज आता है matter की state के अंदर तो एक किस किस तरह से क्या होगा possible हो सकता है ठीक है तो यहां अगर हम बात करते हैं change की तो answer क्या होजेगा हमारे यहांपे तो answer अगर हम बात करें तो the states of matter can be changed हम इसको change कर सकते हैं लेकिन हमारे पास क्या होगे चेंज करने के यहां पर दो हम क्या करेंगे यहां त्रिक के बोल सकते हैं यहां पर इस्तमाल करेंगे एक तो क्या होता है यहां कि जैसे आपने देखा यहां पर हम क्या करें तेंप्रेचर को changing by changing temperature by changing temperature and pressure भई हम क्या करेंगे यहां पर temperature को या pressure को change करके क्या कर सकते है state of matter को क्या कर सकते है change कर सकते है तो अब देखें किस तरह से temperature और pressure को change करके तो matter की states है उनको एक दूसरे के अंदर किस तरह से change करेंगे जब हम क्या करेंगे temperature और pressure को change करेंगे इसके अंदर ठीक है देखें इसको समझते भी याँ पे सबसे पहले हम temperature को देखेंगे याँ पे एक matter के अंदर temperature को change करने से किस तरह के change याँ पे आएगे उसके जो particles होंगे उनके अंदर किस तरह का change याँ पे आएगा जब हम temperature को यहाँ पर क्या करेंगे चेंज करेंगे ठीक है तो अभी हम बात करेंगे यहाँ पर effect effect of change of temperature क्या होगा जो matter है यहनिकी matter की जो particle से matter है ठीक है तो हम क्या करेंगे temperature का change करने का effect देखेंगे क्या पड़ेगा यहाँ पर ठीक है तो देखिए सबसे पहले जैसे अभी हमने एक्जामपल यह था आइस की बात कर थी हम यहाँ पर तो माल लिजी हमने क्या किया हुआ यहाँ पर आइस को लिया हुआ है बरक को लिया हुआ है ठीक है और हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर अभी आइस को क्या कर रहे है जो ice का temperature है माल लेजी यहाँ पर temperature है minus 30 degrees Celsius ice का ठीक है उसके बाद हम क्या करें temperature change करें temperature change मतलब हम यहाँ पर क्या करें temperature को increase करवा रहे क्या करवा रहे temperature को increase करें मतलब बढ़ा रहे है ठीक है अगर यहाँ minus में minus का आप को ध्यार करेंगे तो क्या होगा और small यानि की value यहाँ पर क्या जी कि small मान लीजिए यहाँ पर minus 25 degrees Celsius हो गया लेकर अगर आप यहाँ पर ice की बात करोगे ice क्या होता solid state के अंदर होता है अगर इसकी particle की arrangement देखांगी तो कुछ इस तरह की ordered arrangement होगी है कि यहाँ पर particles की यहाँ पर देख सकते हो solid के अंदर यानि की जो ठोस होता है उसके अंदर आप किया पर उसके बाद आप क्या करेंगे temperature को बढ़ाते जारों increase करते जारों अब जैसे जैसे हम क्या करेंगे हाँ पर temperature को increase करते जाएंगे यह माइनस में इसका आपको ढ़ें रखने हैं आप तो increase करते जाएंगे तो क्या होगा हमने पढ़ा है यादे जो matter के क्या होते है पार्टिकल्स होते कण होते है तो उनकी characteristics में हम ने एह बात की थी कि अगर हम क्या करेंगे फास्ट उइब्रेशन करना स्टार्ट कर देंगे आप जैसे स्वास्थ यूं कैनटिक अनरजी क्या होजेगी इंक्रीज हो जएगए तो जैसे सिप्टर बढ़ाते जाएगब तो इसे जी कर्ते-टे- tossed chases की state पे आगे मतलब क्या हुआ एक ऐसी stage पे प zagप पहुँंच गए गए जहांपर प्रेटर ला गए तेंपरेटर बढ़ा ते यहांपर जो हम क्या करे थे हूँएद करते हीट दे रहे कर रहा था तो इस stage के उपर क्या होगा जो बात करें यहां पर कि हम heat supply कर रहें temperature increase करने में यहां पर तो इस stage पर क्या होज़ेगा इतना मतब heat हमें क्या करेंगे हम supply कर देंगे कि जो यह force है क्या है जो इनके बीच में intermolecular force काम कर रहा है तो इससे ज़्यादा heat क्या करें में supply कर रहें यहां पर तो इसकी वज़े से क्या होगा यह force कम पड़ जाएगा जिसकी वज़े यानि कि जिसकी वज़े से क्या थे एक दूसरे के पास थे यानि कि जो इक पार्टिकल थे इस force की वज़े से क्या हुए थे, bind थे एक दूसरे में, यान कि बंदे हुए थे एक दूसरे के साथ है, लेकिन हमने यहां पर heat का amount दिया, वो इतना ज़्यादा हो गया, इस force से, कि यह particles क्या होगे, एक दूसरे से दूर चले जाएंगे, इस तरह से क्या होगे, एक दूसरे से दूर चले सरू हो जाएगा, किस temperature पर हम बात करें यहां पर, zero degrees Celsius temperature पर बात करें यहां पर, ठीक है, तो मतलब क्या होगे यहां पर, तो यह जो stage है, stage को क्या बोला जाएगा, मतलब ice के हम बात करें यहां पर, तो इसको बोला जाएगा, यह जो temperature आया है, malleting point, क्या बोला जाएगा, malleting point पर क्या होगा हमने जो यह बात की है ये चीज होगी यहां पर टो तो मैलेटिंग पॉइंट किसको बोला जाएगा मैलेटिंग प्वेंट तो मैलेटिंग प्वेंट क्या होगा The Temperature क्या होगा The Temperature At Which The Temperature At Which Solid At Which Solid Melts At Which Solid Melts To Become Melts to become a liquid to become a liquid at atmospheric atmospheric pressure at atmospheric pressure ठीक है तो यहां पर क्या होगा यह वो temperature होगा जहां पर हमारा solid क्या होगा मैट सेने कि पिगलना क्या होजगा शरू होजगा जैसे हमने यहां पर देखा 0 degree Celsius के अंदर ice क्या होगा था पिगलना सरू होगा था to become a liquid क्या liquid बनने के लिए कहां पर at atmospheric pressure तो atmospheric pressure क्या होता है वैसे तो 8 class में हम इसके बारे हम पढ़ के आई हैं तो atmospheric pressure क्या होगा तो यह क्या होगा अगर हम इसके बात करते हैं तो pressure किसका होगा है जो हम atmospheric के अंदर क्या करते है air को देखते है air क्या होता है मिक्षर उप गैसिज होता है बहुत सरी गैसिज होती है तो उन गैसिज के दिवारा या एर के दिवारा जो प्रेशर लगाया जाता है जो प्रेशर क्या क्या जाता है तो उसको ही हम क्या बोलते हैं एक्टमोस्पिरिक प्रेशर बोलते हैं और प्रेशर के बारे में हमने बात होता है इतने पासकल के बराबर होता है यहां पे तो हम बात करें यहां पे esquePU inट के यह उपर कोई बी सोलिड क्या हो जेगा पिगल ना शुरू कर देगा मैट न स्टार्ट हो जाएगा किसमें कोट two omega साथ में कि लिक्वट हो न वो भी वह इंपोर्टेंट है यहां तो देखिए अभी हमने आइस के अंदर देखा था यानि कि जैसे जैसे इम टेम्परेचर इंक्रीज करते जा रहे थे यहां पर तो लास्ट में हमने देखा कि जो आइस के जो पार्टिकल्स थे जो सोलीड स्टेट के अंदर थे पहले ले कि इसका यहां पर टेंप्रेचर देखा आपने जिरो डिगरी चलसे सेर ऐहां पर लिक्विड के अंदर सोलीड के अंदर ब्हाल पर अथा यह इसका मतलब क्या हुआ है था-ट वह जो यह हिट कहां गय हमारी यहां पर-जो यह disciplines कि न पिपर करने के लिए खतम करने के लिए क्या क्या गया था जो energy का use क्या गया था तो वो heat हमारे कहां खरच हो जाएगी इसके अदर खरच हो जाएगी और उस heat को हम क्या बोलते है लेटेंट क्या बोलते है आप लेटेंट हीट बोलते है क्या बोलते है लेटेंट हीट लेटेंट का मतलब होता है hidden ल क्या बोलते हैं यहां पे Latent Heat of Fusion बोलते हैं ठीक है तो Latent Heat of Fusion देखिए यहां पर क्या होगा समझ में आगे ना आपको यहां पर बई जब क्या हुआ 0 degree Celsius पे जो आई सोलीड की फूम में थी तो इसी temperature पर यहने की पिगलना सरू करेगे liquid state के अंदर आना start हो जाएगी तो हम जो यहाँ पर heat supply करे थे तो वोश में temperature के अंदर कोई change नहीं आया है तो वो heat कहां खरच होई यहाँ पर तो वो कहां होई थी वहाँ पर जो यह force in particle के बीच में काम कर रहा था इसको कम करने या खतम करने के लिए क्या की गई थी इस्तमान कर ले गई थी तभी तो यह particles एक दूसरे से क्या गई थे दूर गई थे ठीक है तो उस heat को हम क्या नाम देते हैं यहाँ पर latent heat of fusion देते हैं latent heat of fusion हम किसको कहेंगे यहाँ पर the amount the amount of heat requires the amount of heat requires to change 1 kg solid to change 1 kg solid into liquid into liquid at atmospheric pressure at atmospheric pressure and at its melting point and at its melting points ठीक है तो इसका मतलब क्या होगा यहाँ पर latent heat of fusion क्या होगा the amount of heat तो यह क्या है amount of heat भही हमें कितने heat यहाँ पर देनी पड़ेगी required जो चाहिए है 1 kg solid को change करना किसके अंदर liquid के अंदर change करना है atmospheric pressure की बात कर चुके और उसके melting point के ओपर ठीक है तो उसको हम क्या बोलेंगे latent heat of fusion बोलेंगे melting point क्या होगा latent heat of fusion की बात होगी है अभी क्या होगा यहाँ पर जो हमारी ice थी तो वो किसके अंदर change होगे यहाँ पर water के अंदर change होगे किसके अंदर change होगे water के अंदर change होगे हम बात करें यहाँ पर 0 degree Celsius के 0 degree Celsius पर ice क्या होते है water के अंदर change होना start होते है क्या जो water के particles है ये उनकी arrangement आपको कुछ इस तरीके के दिखाई दरी यहापे और temperature आप increase करते जा रहे हो, increase करते मनलब 50 degrees Celsius उसके बाद आपने क्या कर दिया, 100 degrees Celsius आप जीरे दरी बढ़ाते जा रहे हो, increase करते जा रहे हो, तो फिर से क्या होगा हम यहापे heat supply करते जा रहे है, तो जाएंगे, तो फिर से क्या होगा, यह force कम पड़ जाएगा, फिर से क्या होगा, यह particles एक दूसरे से दूर जाना start हो जाएगे, दूर जाना क्या हो जाएगे, आपर start हो जाएगे, ठीक है, तो अब देखिए इस temperature पे क्या होगा, यहाँ पे, जब यह particle एक दूसरे से दूर वाटर के हमें यहां पर बात कर रहे हैं, तो इसके अंदर क्या होगा, यह force क्या हो जाएगा, जिसके वज़े से particles एक दूसरे काफी दूर चले जाते हैं, और दूर चले जाएंगे, तो क्या होगा, यह कुछ इस तरह की arrangement आप इसके अंदर देखोगे, जो randomly क्या करते रहते है काफी दूसरे से, distance पर क्या करते रहते हैं, मूँ करते रहते हैं, ठीक हैं, तो अब आप देखरें, वह 100 degree Celsius पर क्या होगा है, यह जो liquid था, वो किस के अंदर चेंज होना स्टार्ट हो रहा है, ग्यास के अंदर जा रहा है, वह वापर स्टेट के अंदर जा रहा है, वह पर को क्या बोला जाएगा, वाटर के अगर हम बात यहां करें, लिक्विड को भी हम यहापे एदलेट कर सकते हैं, तो इस temperature को क्या बोला जाएगा, जिसके अउपर गया है, जो यह liquid था, यह किसके अंदर स्टार्ट हो गया था, ग्यास के अंदर चेंज होना स्टार्ट हो तो उस टेंपरेचर को क्या बोले जाएगा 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 बोले at which a liquid boils to become to become a gas या फिर हम बात कर सकते हैं वैपर स्टेट के नदर उचला गैस क्या है यहां पर स्टेट है वैपर स्टेट ठीक है एट एट मोस्पिरिक प्रेशर एट मोस्पिरिक है प्रेशर ऐट मोस्पिरिक प्रेशर ठीक है तो बॉयलिंग क्याinator कोई भी लिकूर्ट है यहाँ ठीक है तो इस लिकाइङ का अंतर करते हुआ हम गए थे तो बोलेंग पोलेंग थीक है तो देखिए यहाँ पर फिरसे वही बात आता है हीट की यहाँ पर बात करेंगे मिहां पे तो जैसे हमने हैस के अंदर देखा था जयनके जब क्या होगा था यान कि liquid के अंधर change hellobar rapid heat of fusion की बात कि थी तो अब क्या होता liquid जब gas के अंदर change होता है तो हम आंग हीट suply क्या हुआ और sourd Egypt ग क्या हो गया जाधा हो गया वहाँ प er l gene दिखर रहा है यहां पर फिर से देखो कि आप 100 डिगरी सेल्सेस पर क्या हो रहा है वह वाटर और स्टीम दोनों फोम में आपको नजर आ रहा है यहां पर वाटर और स्टीम तो तो टेंप्रेंचर मों करें फिर से देख ओंगरी जिसकी वज़े से यहां पर यहां क्या हुआ था यहां हमारी जो हीट वो खरक हो गए यहां पर तो इस हीट को क्या क्या बोला जाएका यहां पी इस case के अंदर जब liquid से वैपर स्टेट के अंदर जाएंगी तो हुआ बोलेंगे लेटेंट हीट ओफ क्या बोलेंगे लेटेंट हीट ओफ वैपोराइजेशन वैपोराइजेशन ठीक है तो लेटेंट हीट ओफ वैपोराइजेशन इसमें बोलेंगे मैं यहां पर जब क्या होगा लिक्विड जो होता हो वैपर स्टेट के अंदर जाएगा तो लेटेंट से मने वाट डिफाइन किया था तो यह क्या होगा amount of heat होगा the amount of heat the amount of heat requires the amount of heat requires to change to change one case of liquid one case of liquid into gas at atmospheric pressure atmospheric pressure at atmospheric pressure तो यह क्या होगा amount of heat होगा जो चाहिए हमें यहाँ पर change करने के लिए किसको 1 kg यहनकी one case of liquid को किसके अंदर gas के अंदर change करने के लिए चाहिए यहाँ पर तो उसको क्या बोला जाएगा latent heat of vaporization बोला जाएगा क्या बोला जाएगा vaporization बोला जाएगा ठीक है समझ में आके यहाँ पर दो तरह की अपने पड़ी latent heat of fusion जो क्या होता solid से liquid conversion में आप देखते हूँ यहाँ पर जो heat चाहिए होती है और latent heat of vaporization क्या होता है liquid से जब क्या करते हैं यहाँ पर यहाँ पर यहनकी gaseous state के अंदर conversion को देखते हूँ वहाँ पर तो वहाँ पर जो heat खरच होती है उसको क्या बोला जाएगा latent heat of है vaporization बोला जाएगा ठीक है जो sports को overcome करने के लिए चाहिए होती है जो क्या करता है states को change करने में यूज करता है तो यह था हमारा temperature का उसके बाद देखें यहाँ पर temperature में हम साथ में बात करते हैं आपको बुक से आप देखोगे यहाँ पर एक और आपका scale इस्तमाल के जाधा temperature को में मेजर करने के लिए जैसे अभि हमने बात कि यहाँ पर आईस की तो आईस खा जो जिरो डिगरी चैल्सब्स बाद हमने वाटर की बात की यानिक जो पानी का हमने boiling लिए जाता है तो यहां से एक्जाम में क्या होता है निमेरिकल पूछ लिया जाता है टेंपरेचर को यहीं की दूसरे स्केल केंदर चेंज करना आपको यहां पर बिल्कुल आसानी से आप देखोगे अगर आपको क्या करना है Celsius को Kelvin के अंदर चेंज करना पड़ता है तो आप simply क्या करोगे 200 ती एतर को क्या कर दोगे एड कर दोगे for example माहन लिए आपके पास है 30 degree Celsius 30 degree Celsius temperature को आपको Kelvin के अंदर लिखना है Kelvin के अंदर change करना तो simply क्या करोगे इसके अंदर आपर 233 Kelvin को यहाँ पर क्या करोगे add कर दोगे add कर दोगे तो क्या आज़ेगा आपका total कितना आगे यहाँ पर 303 Kelvin यहाँ पर क्या आगे temperature आगया तो इसका मतलग क्या हुआ 30 degree Celsius है वो कितने के बराबर होगे 303 Kelvin के बराबर होगे तो 30 degree Celsius जो temperature है वो Kelvin में किसके बराबर होगे 303 Kelvin के बराबर होगे यहाँ ठीक है उसके बाद अगर आपको क्या करना हो Kelvin से Celsius के अंदर चेंज करना हो तो क्या करोगे वहाँ पर 230 को माइनस कर दोगे अब माली जी हम यहाँ पर 300 Kelvin है और इसको हम क्या करेंगे यहाँ पर Celsius के अंदर चेंज करेंगे तो क्या करेंगे यहाँ पर 200 Kelvin के इसमें से माइनस कर देंगे तो क्या बज़ेगा तो Celsius के अंदर डिगरी से है तो आप देख रहें यहाँ पर 300 Kelvin के बराबर होता है ठीक है तो यहाँ पे आपका यह जो scale है इसमें आपको confusion नहीं है उसके बाद देखें मैं एक और scale यहाँ पे use करते हैं मैं आपको यहाँ formula बताऊँगा उसकी help से आप इन तीनो scale को आपस में convert करने की अगर आपका कोई question आता है जुरूर पड़ती है आप उसका use करके क्या कर सकते हो आसानी से कर सकते हो ठीक है तो देखें अगर हम बात करते है फारन हाइट की तो फारन हाइट के लिए क्या क्या ज़र टेंपरेचर की measurement में यूज किया जाता है तो क्या होगा हम बात करेंगे 9 by 5 C plus 32 तो यह आपका एक formula है जहां से आप क्या कर सकते हो फारन हाइट और celsius को क्या कर सकते हो आपस में change कर सकते हो ठीक है इसको हम क्या कर सकते है अगर हम लिखना चाहिए तो यहाँ पे जो 9 है 9 को इस सेड लिए तो क्या हो जगा F by sorry पहले आप 32 को लेकर आई तो minus का 32 उसके बाद क्या होगा आप यहाँ पे 9 को नीचे लेकर आई यह 9 equal to किसके बराबर हो जाएगा यहां से C by 5 ठीक है तो इसको इस तरह से भी लिखा चाहिए तेखिए यह जो formula यह आपका अगर आप क्या करते हो Kelvin को भी यहाँ पे देखना चाहते हो साथ में ही तो Kelvin का हमारा conversion रह गए यहाँ जो temperature दे रखा है उसमें से क्या करना है दोस्तों यह तरह Kelvin minus करना है और यहाँ पे यह तो equal रहेंगे तो 5 से क्या करना है डिवाइड कर दिना है तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो इसका use करके आप क्या कर सकते हो तीनों scales में किसी भी temperature को किसी भी scale में change करने की जोज़ पड़ती है देखिए आपे अभी इसको एक डियाग्राम से समझ लेते हैं तो जब भी आपके पास कोई solid गीवन है और आपको liquid के अंदर क्या करना उसको convert करना हो और उसको further gas के अंदर तो कैसे किया जाएगा यहां से अगर हम solid को क्या करदेंगे heat करेंगे तो वो liquid के अंदर change हो जाता है liquid को further अगर हम क्या करें heat करें तो वो किस के अंदर change हो जाएगा gas के अंदर change हो जाएगा ठीक है और अगर हमारे पास gas है और उसको liquid में change करना तो क्या करदेंगे temperature कम करदेंगे कूल कर देंगे, वहाँ पे, तो क्या हो जएगा, वो लिक्विड के अंदर चेंज हो जएगा, ठीक है, और लिक्विड में, पानी है, जैसे आपकु उसको फ्रीज में रखते हो, तर टेंपरेचर कम हो जाता, तो उसको ठंडा का change करके आप simply समझ सकते हो इन तीनों state के यदर किस-किस तरह से क्या होगा change होगा, उसके बाद हम next आगे बात करते हैं याँ पे effect of change of pressure को समझेंगे याँ पे, तो देखिए pressure को change करके भी हम क्या कर सकते हैं याँ पे, जो states of matter है उसको change कर सकते हैं, effect of change of pressure ठीक है तो देखिए यहाँ पर pressure को कैसे हम यहाँ पर change करके states of matter को change करेंगे तो हमारे जो particles है gaseous particles के हम यहाँ पर condition लेते हैं जैसे मान लीजिए आपके पास एक cylinder है और उसमें यहाँ पर gas के कुछ particles है इस तरीके से उसके बाद आप क्या करोगे यहाँ पर pressure apply कर दीजिए pressure increase कर दीजिए pressure बढ़ा दीजिए तो next stage में आप देखोगे यहाँ पर क्या हो जाएगा तो जैसे आप pressure increase करोगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यह कुछ इस तरीके की arrangement आप यहाँ पर देखोगे आपको दिखाए देगी arrangement और फिर से क्या कर रहे है आप pressure को increase करते हो दिरे दिरे आप देखोगे यहाँ पर देखोगे यहाँ पर देखोगे यहाँ पर प्रेशर लगा रहे हो जो यह क्या करेंगे एक दुसरे के नजदिक चले जाएगा ठीक है अगर आप pressure को temperature को decrease कर रहे हो तो क्या होगा हम किसी भी जो हमारी gas है उसको क्या कर देंगे liquid के नदर change कर देंगे मिस क्या कर देंगे, गैस को लिक्विफाइड कर देंगे कैसे करेंगे, प्रैशर को इंक्रीज करके और टेंप्रेचर को यहाँ पे हम डिक्रीज कर देंगे यहाँ ठीक है, तीस तरह से क्या होगा, प्रैशर को चेंज करके भी हम यहाँ पे कैसे इ profoundly होती है तो यहाँ पर हम बात करें ऑसके बार लिक्विड्ड है उसके बाद यहाँ बात करें पर sublimation देखें यहां पर liquid नहीं है बीच में सिधा हम gas से क्या करें directly solid के अंदर क्या करें change करेंगे तो उस process को हम क्या बोलेंगे यहां पर sublimation बोलेंगे ठीक है उसके बाद हम इसका reverse देखते हैं जब liquid को क्या किया जाएगा solid के अंदर change किया जाएगा तो उसको क्या बोला जाएगा यहां पर solidification बोला जाएगा क्या बोला जाएगा solidification ठीक है solidification बोलेंगे और जब क्या होगा gas को हम liquid के अंदर change करेंगे gas को क्या करेंगे liquid के अंदर change करेंगे तो उसको कैसे करेंगे आपको पता कंडंशियेशन बोलें क्या बोलेंगे कंडंशियेशन ठीक है और सोलीड को अगर हम क्या कर दें डारेक्ट गैस के अंदर चेंज करेंगे तो उस प्रोसेस को भी क्या बोला जाएगा सबली मेशन बोला जाएगा ठीक है तो सबली मेशन क्या होता है सबली मेशन इ आज़े का चेंज हो जाएगा ये गैस में कोई भी मरा या भी मैटर है वो कि आज़े का डारेक्ट सॉलिड के अंदर आ जाएगा तो उसको भी हम क्या बोलेंगे आपे सब्लिमेशन बोलेंगे ठीक है तो इस डियाग्राम से आप पुरा कन्वर्जन को क्या करते हो समझते हो यहाँ पर याद रह जाएगी आपको पते ओके तो यहाँ पर देखिए अभी हम बात करते हैं सबलीमेशन का एक्जम्पल की सबलीमेशन का एक्जम्पल क्या है सुलिड से डारेक्ट गैस के अंदर तो आपने देखिए यहाँ पर स्योट सी ओटू कि बात करते हैं तो यह जो गयस होती हाई प्रेशर के उपर रखते हैं और यहाँ पर जो प्रेशर रहेगा हमारा जैसे अकृट-वाट यहाँ फों के अंदर जैसे यहों क्या करेंगे प्रेशर रिल्लीज करेंगे तो यह direct क्या होता है, जो CO2 को किसके अंदर change जाता है, आपका gaseous state के अंदर change जाता है, क्या होता है, gaseous state के अंदर change जाता है, तो यह क्या होगा, sublimation का example है, CO2, ठीक है, जो solid form के अंदर, जिसको हम क्या बोलते हैं, यहापे dry ice, क्या बोलते हैं, dry ice, ठीक है, तो यह किसका example है आपे जिसमें high pressure apply करके में आपे solid foam में रखते हैं pressure जैसे हट जाएगा तो यह किसके अंदर आ जाएगा आपका gaseous state के अंदर आ जाएगा तो इसको हम क्या बोलते हैं यहापे नाम ही इसका dry ice ठीक है तो आपने यहापे देखा जो यह solid CO2 था तो यह direct किसके अंदर चला जाएगा आपका gas के अंदर चला जाएगा ठीक है उसके बाद आपका जैसे कपूर होता है कपूर की गोलिया आपने देखोगी जो nataline balls होती है camper जो हम बोलते हैं तो वो भी क्या होता आप देखते हो यह कपड़ों के अंदर जब उनको रखते हैं उसके बाद जैसे हम क्या करते हैं कुछ time बाद यह कपड़ों को देखते हैं तो वहाँ पे आप देखोगे जो बोल्स आपने वहाँ पे कपूर की रखी थी, गॉलियां रखी थी, तो वह क्या हो जाती है, वहाँ से गायब हो जाती है, ठीक है, तो वहाँ पे भी क्या हुआ, वहाँ पे भी क्या हुआ, सब्लीमेशन प्रोसेस हुआ, ठीक है, क्योंकि उ यहां पे हमने आज पढ़ाया कि किस तरह से state of matter के अंदर change आता है ठीक है क्या क्या वो method होंगे यहां पर क्या क्या वो process होंगे यहां पर temperature का concept हमने यहां पर देख लिया है तो आज की वीडियों में क्या करेंगे इतनी बात करेंगे next वीडियों में बात करेंगे आज की वीडियों के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे ठीक है तो मिलेंगे next वीडियों में तब तक के लिए आपको धन्यवाद